Hello everyone, welcome to Indeed IAS. Today we are going to discuss this article, A Murder of Democracy, A Mockery of Purity of Election, Supreme Court remark on conduct of Chandigarh mayoral polls. तो ये हम लोग आर्टिकल को देखेंगे कि कैसे Supreme Court ने इसका बताया है कि किस तरह से ये ऑब्जर्व करने से पता लग रहा है कि किस तरह से यहाँ पे धांधली हुई है, मतलब यहाँ पे करप्शन हुआ है। एंड हम लोग ये भी देखेंगे जो बीजेपी के जो लीडर थे, लीडर थे मनोज सोनकार, उन्होंने डिफीट कर दिया है जो आप आम आदमी पार्टी के जो लीडर थे कुलदीप कुमार उनको, और वो फोर वोट से। एंड ये भी हम लोग देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पे करप्शन हुआ है और किस तरह से, तो ऐसा तो बोला जा रहा है कि जो बीजेपी के लीडर हैं जो आम आदमी पार्टी के, तो उनको फोर वोट से हरा दिया गया है, लेकिन एक्चुअल में हुआ कुछ और था। तो चलिए हम लोग समझते हैं कि क्या हुआ था एक्चुअल में। एवरी ईयर जो वहाँ पे म्यूनिसिपैलिटी का और मेयर का इलेक्शन होता है तो वहाँ पे 45 सीट है एंड उसमें से ये जो 35 इलेक्टेड है, वन मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के, एंड जो नाइन है वो नॉमिनेटेड है। तो हर साल ये जो मे-, ये जो मेयर का इलेक्शन होता है तो वहाँ पे जो है यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो बीजेपी का जो है वो इतना बीजेपी और आम आदमी पार्टी और ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस उनकी जो पार्टी मिला करके ये जो 36 सीट का इलेक्शन हुआ था। एंड उसमें हुआ क्या कि ये जो बीजेपी जो है वो इसमें 15 उनको वोट मिली एंड अभी ये जो है 15 और ये 15 जो है और 14 काउंसलर प्लस 1, और अगर देखा जाए तो ये सैड जो है वो मिला करके 16 सीट मिली बीजेपी को। लेकिन ये जो आप देख सकते हैं कि आम आदमी पार्टी और इंडियन नेशनल कांग्रेस को ये 20 सीट मिली, क्योंकि ये दोनों का ऐसा था कि ये दोनों मिलकर के इलेक्शन इलेक्ट करेंगे, जो आम आदमी पार्टी है वो और इंडियन नेशनल कांग्रेस है वो, तो उन दोनों ने ये 20 सीट जीता। और ऐसा उनका था कि जब ये 20 सीट से जीत रहे हैं और बीजेपी को 16 आया है तो वो 8 वोट से जीत रहे हैं। लेकिन हुआ क्या कि जब ये 8 वोट से जीत रहे थे तो अचानक से जब ये 8 वोट है वो इनवैलिड कर दिया गया, और इनवैलिड क्यों किया गया, किस बेसिस पे किया गया, ये बिल्कुल भी नहीं बताया गया है। एंड उसके बाद ये जो बीजेपी के लीडर हैं वो जब 8 वोट ये जो इनवैलिड कर दिया गया तब सिर्फ बचा 12 वोट ये जो आम आदमी पार्टी है उनके पास एंड जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उन दोनों का मिला करके, और फिर ये जो बीजेपी के पास 16 है तो इसीलिए ये 4 का डिफरेंस हो गया। एंड ये जो बीजेपी के जो लीडर हैं तो वही 4 वोट से जीत गए। और ये बात जब हुआ कि जब ये जो आप जो काउंसलर है कुलदीप, फिर ये पहले पहुंचे पंजाब और हरियाणा का जो हाई कोर्ट है वहाँ पे, फिर ह-, पंजाब और हरियाणा के हाई कोर्ट ने जब ये, अ, कुछ भी सुनवाई करने से मना कर दिया तब वो Supreme Court में पहुंचे एंड फिर Supreme Court ने इस पे सुनवाई की। और ये आप देख सकते हैं कि ये जो मेयर कौन होते हैं, मेयर जो होते हैं वो इंडिया हेड करता है, जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन होते हैं उसी को हेड करते हैं एंड वही होते हैं मेयर। और ये जो म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो लोकल गवर्नमेंट का हेड होता है और वो इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है। एंड ये जो मेयर है वो इलेक्ट किया जाता है इनडायरेक्ट इलेक्शन से and among the corporators of municipal corporation. And उसके लिए ये जो 35 इलेक्टेड सीट भी रखा गया है, 35 इलेक्टेड है and 1 member of parliament है और 9 जो है नॉमिनेटेड है। तो ये तो हमने देख लिया कि इस तरह से ही ये 36 रखा गया है, 35 इलेक्टेड एंड 1 जो पार्लियामेंट से इलेक्ट होगा, तो ये मिला करके हो गया। बट ये Chandigarh के इलेक्शन में हुआ क्या, ये एक फर्स्ट टाइम इस टाइप से लैंडमार्क ये विन दिखाया गया है। और ये जो इंडिया का ब्लॉक है इसमें जो है बीजेपी जो है, और बोला जा रहा है कि जो अपोजिशन वाली पार्टी है उनका हम लोग देखेंगे भी आगे कि उन्होंने ट्वीट किया है अरविंद केजरीवाल जी ने, और वहाँ जो आम आदमी पार्टी के जितने भी लीडर हैं वो ऐसा कह रहे हैं कि अगर इस टाइप का जो है ना पहली बार ऐसे जीत देखा जा रहा है कि किस तरह से वो लोग हारते हुए भी ये जो इंडिया, इंडिया और इंडिया जो इन्होंने बनाया है वो आम आदमी पार्टी और ये जो कांग्रेस वो जीतते हुए भी इनकी जो, अ, वोट है उसको, अ, ये जो सीट है उसको इनवैलिड कर दिया गया। एंड उसी के बाद से एक जब से उन्होंने एलिगेशन लगाया है तब से एक वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है। एज यू कैन सी कि ये जो ये प्रिसाइडिंग अथॉरिटी है एंड इसमें क्या है वो बार-बार इधर-उधर देख रहे थे और स्पेशली ये कैमरा की तरफ देख रहे थे और इसमें साफ पता लग रहा है कि वो किसी पेपर पे स्क्रैच कर रहे हैं और ऐसा फील हो रहा है कि वो कोई नाम हटा रहे हैं या फिर एक्स्ट्रा कुछ जोड़ रहे हैं। और ये जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है अनिल मसीह, ये उन्हीं का वीडियो वायरल हो रहा है और यही वीडियो लेकर के पहले तो वो पंजाब और हरियाणा के हाई कोर्ट में गए जो आम आदमी पार्टी के जो लीडर हैं, और जब आप जो हाई कोर्ट में उनकी कोई बात नहीं मानी, मतलब हाई कोर्ट जो है पंजाब और हरियाणा के, उन्होंने कोई इस पे एक्शन नहीं दिया, तब वो फिर Supreme Court में गए एंड Supreme Court ने बोला कि ये मॉकरिंग की जा रही है, मतलब मजाक उड़ाया जा रहा है हमारे डेमोक्रेसी का। एंड उसी के बाद जैसे जैसे ये धीरे धीरे वीडियो वायरल होने लगा एंड उसमें साफ पता लग रहा है। और इसी के बाद ये जो आप है और ये जो कांग्रेस है, ये दोनों ही ये जो मिस्टर मसीह हैं उनके इस एक्शन पे इन्होंने बोला है कि ये जो मजाक बनाया जा रहा है। और उसी के बाद ये जो अरविंद केजरीवाल जी हैं उनका एक ट्वीट आया कि Chandigarh मेयर चुनाव में दिन दहाड़े जिस तरह से बेईमानी की गई है वो बेहद चिंताजनक है। यदि एक मेयर चुनाव में ये लोग इतना गिर सकते हैं तो जब ये लोकसभा का इलेक्शन होगा तब कितना ज़्यादा करप्शन होगा और तब कितना गिरेंगे, ये उनका ट्वीट था। एंड उसके बाद ये जो सीजेआई है हमारे chief justice of India Chandrachud ji ने, उन्होंने भी ये बोला कि ये जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो बिल्कुल भी ढंग से काम नहीं कर रहा है और उनका काम है कि ये बैलेट पेपर पे उनको ये देखना, सारा कुछ करना, लेकिन ऐसा दिखाई दे रहा है कि वो कुछ गलत कर रहे हैं और वो स्क्रैच कर रहे हैं। एंड उसी के बाद ये जो कैमरा में भी पता, और ये भी था कि why he is looking at the camera mister solicitor. और ये उसी के बाद ये बोला जा रहा है कि वो मॉकरिंग कर रहे हैं, मतलब बार-बार वो कैमरा में देख रहे थे कि कहीं कोई देख ना ले, ये मैं ऐसा कर रहा हूँ तो, या फिर गेट की तरफ देख रहे थे या इधर-उधर देख रहे थे, तो ये सारी चीज़ें उसमें ये बोली गई है। एंड उसी के बाद ये जो चंद्रचूड़ जी हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, उन्होंने ये बोला कि ये तो मॉकरिंग की जा रही है, मतलब हमारा जो संविधान है, हमारी जो डेमोक्रेसी है, एंड ये बोला जाता है कि ये जो डेमोक्रेसी मतलब कि जो इलेक्शन होता है वो ये फेयर मैनर में करना चाहिए, लेकिन ये बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है क्योंकि उनके बिहेवियर से लग ही नहीं रहा है कि वो कोई अच्छा काम कर रहे हैं, बिकॉज जिस तरह से वो डरे हुए थे और बार-बार इधर-उधर देख रहे थे और कैमरा की तरफ देख रहे थे, वो यही जताता है कि वो कुछ गलत कर रहे हैं। और यही एक इसी के वजह से हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है उन्होंने बोला कि मॉकरिंग की जा रही है डेमोक्रेसी के साथ, क्योंकि सिर्फ मेयर के इलेक्शन में इतना ज़्यादा ये जो करप्शन हो रहा है या फिर गलत किया जा रहा है तो फिर आगे क्या होगा। एंड उसके बाद आगे जो और क्या हो सकता है, Supreme Court ने वो भी डायरेक्ट किया कि ये जो इंटायर जो मेयर रोलर इलेक्शन है वो पंजाब और हरियाणा गवर्नमेंट में और जो रजिस्ट्रार जनरल है वो पूरी सुनवाई करेंगे इसके, और जो बैलेट है और ये जो वीडियोग्राफी है उसको भी अच्छे से देखा जाएगा कि ये जो रिटर्निंग ऑफिसर है और उनको नोटिस भी भेजा गया है कि ये जो अपना जो भी इन्होंने काम किया है उसका रिकॉर्ड वो भेजे एंड जो भी उनका जो पद है वो हैंड ओवर कर दे, और इन्होंने जो भी वो उस फाइल में कर रहे हैं वो सारा चीज़ का वो, वो ब्यौरा दें कि उन्होंने ऐसा क्यों किया। और उसके बाद ही Supreme Court ने ये भी डायरेक्ट किया है कि ये जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर है वो ये इस कोर्ट में आकर के एक्सप्लेन करे कि जो भी चीज़ें वीडियो में दिख रही है उनका इस, ये मतलब क्या था और वो ऐसा क्या करना चाह रहे थे। और इसका फाइनल रिजल्ट जो फरवरी ट्वेल्व को आएगा तब हम आगे और देखेंगे। और आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि फर्स्ट म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन कहाँ पे खुला था, कलकत्ता, लखनऊ।